नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, quad नेशंस ने बिना china का नाम लिए china को कॉशन किया है कि जो रशिया ने ukraine में दुस्साहस किया वो दुस्साहस करने की गलती china ना करे। इन शॉर्ट china को बताया गया है कि indo pacific ukraine नहीं है, यही बात री एम्फेसाइज करवाई गई है। और आप देख सकते हैं इसको news में बहुत ज़्यादा कवर भी किया गया है और वहीं ताइवान के एप्रीहेंशंस भी बढ़ते जा रहे हैं जो russia ukraine में हुआ उसके बाद। एंड जो ukraine ने किया, इन शॉर्ट जो ukraine में हुआ रशिया के द्वारा, वो china ना कर बैठे, उसके लिए quad की बिना नाम लिए कहीं ना कहीं वार्निंग भी आई है। तो दोस्तों, मेरा नाम kinjal choudhary है, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल या कम्युनिटी पेज पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, जहां पे लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों, news में है Quad warning as an outcome. क्या quad ने वार्निंग दी है मीटिंग के अंत में? तो आप देख सकते हैं उसमें जो यूनिलैटरल चेंजेस, जो quad ने कहा है कि any kind of unilateral changes, status quo को बदलना यूनिलैटरली बाय यूजिंग फोर्स, जैसे ukraine में रशिया ने किया, ये अलाउ नहीं किया जाएगा indo pacific रीजन में। तो quad leaders ने साफ-साफ कहा है कि जो quad की ऑब्जेक्टिव है वो है promoting peace, stability and prosperity in the Indo Pacific region, in the Indo Pacific region. लेकिन उन्होंने कहा कि वी कैन नॉट अलाउ जो हो रहा है ukraine में इस वक्त रशिया के द्वारा, वो indo pacific में नहीं बर्दाश्त किया जाएगा। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि हम अपने कमिटमेंट में दृढ़ संकल्प हैं, रिजोल्यूट हैं कि जो open Indo Pacific region maintain करना है quad की जो one of the founding agreements है quad नेशंस के बीच में, कि वो किसी भी हाल में indo pacific रीजन को फ्री एंड ओपन रखने वाले हैं। उसी में उन्होंने कहा है कि indo pacific में इस प्रकार का वातावरण नहीं बनने देंगे जिसमें बड़े स्टेट लाइक china किसी छोटे कंट्री के ऊपर वो उस पर दबाव बनाए और या फिर छोटे देश डर के साए में रहें किसी बड़े देश के। तो इन शॉर्ट कहा गया है कि जो साउथ चाइना सी में china कर रहा है वो सब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और वहीं ताइवान पे भी china जो ऑफ लेट देखने मिल रहा है कि काफी china के एम्बिशंस ताइवान में बढ़ते जा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं उसको quad नेशंस के द्वारा उसको कहीं ना कहीं उस स्वर को मध्यम करने की कोशिश की जा रही है। तो जो china को ये वार्निंग है कि indo pacific में इस प्रकार की अनस्टेबिलिटी वो ना बढ़ाए, तो इसी को लेके उन्होंने कहीं ना कहीं quad नेशंस ने वार्निंग दी है। तो दोस्तों, quad नेशंस की कुछ एप्रीहेंशंस हैं china को लेके। सबसे पहले तो आप देखें china की जो एक्टिविटी है साउथ चाइना सी में, तो आप स्पेशली साउथ चाइना सी में देखें तो उन्होंने नाइन डैश लाइन के माध्यम से अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बहुत बड़ा कर लिया है और बड़ा इलाका ऑफ साउथ चाइना सी जो इंटरनेशनल वाटर्स था वो उसको क्लेम करने लगा है। एक सीक्वेंस में ढेर सारे आइलैंड्स हैं, हमने ऑलरेडी चर्चा की है बहुत बार, उन आइलैंड्स के नाम भी आपको मालूम ही होंगे। तो उसको कहीं ना कहीं china अलग-अलग देश के सारा जो कंफ्लिक्ट में थे, जो डिस्प्यूटेड थे, उसको वो यूनिलैटरली क्लेम करने लग गया है।
इसके सिवा china की आपको मालूम ही है, इंडियन ओशन में स्ट्रिंग ऑफ पर्ल स्ट्रेटेजी है, जिसके द्वारा वो कहीं ना कहीं इंडियन इंडिया को इंडियन ओशन में बांधना चाह रहा है और इसके लिए डुअल यूज पोर्ट्स आप देख सकते हैं इंडियन ओशन में डेवलप कर रहा है। वो श्रीलंका से लेके मालदीव से लेके म्यांमार से लेके बांग्लादेश तक, पाकिस्तान तक, हर जगह इस प्रकार के डुअल यूज पोर्ट्स कहीं ना कहीं बेसेस एंड पोर्ट्स देखने मिल रहे हैं। तो कहा जा रहा है इंडिया की रिंग फेंसिंग हो रही है, तो इसलिए ये इंडिया के एप्रीहेंशंस china के विरुद्ध देखने मिल रहे हैं। इसके सिवा china के जो एस्पिरेशंस स्पेशली ताइवान में, वो बहुत तेजी से बढ़ते हुए दिख रहे हैं। बहुत तेजी से china कह रहा है कि Taiwan is part of China, आप सब वन china पॉलिसी को फॉलो करते हैं। तो china ने कहा भी अगर इस प्रकार से ताइवान पे china एग्रेशन करता है तो ये ukraine की तरह किसी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को ब्रीच करना भी नहीं होगा, क्योंकि Taiwan is essentially part of China, ऐसा उनका कहना है। तो अगर हम quad की बात करें दोस्तों तो याद रखिएगा एक इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक फोरम है, कोई फॉर्मल ऑफिस नहीं है एंड इनफॉर्मल है हमेशा। इसमें लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में अक्सर ये इनफॉर्मल पे आप ध्यान नहीं रखते तो इसमें फंसते हैं। तो it is an informal strategic forum जिसमें यूएस, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान है। ये brain child of Shinzo Abe है और उन्होंने ही कहा था कि इस प्रकार का कोऑपरेशन एक होना चाहिए इन कंट्रीज में, जो कि china को कहीं ना कहीं आप देखें तो उन china की जो एक्टिविटी बढ़ रही है उन अपने रीजन में, कहीं ना कहीं वो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस जो बढ़ा रही है उससे ये देश परेशान है, तो उसको कर्टेल करने के लिए बनाई जा रही है। इसके सिवा दोस्तों वो कहना चाहूंगा one of the most important strategic grouping है indo pacific रीजन में। अगर हम quad की ऑब्जेक्टिव की बात करें तो सबसे जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है वो है indo pacific रीजन को free, open, prosperous and inclusive बनाना। इसके सिवा अन्य भी हैं दोस्तों, ये याद रखिएगा, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको फंसाएंगे। तो address the risk of climate change, ये भी quad कोऑपरेशन के अंदर आता है। इसके सिवा इकोसिस्टम बनाना इन्वेस्टमेंट के लिए इस इलाके में, साथ ही साथ टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन को प्रमोट करना, तो ये सब भी आप देखें तो इनको भी कैटर करता है quad. लेकिन बॉटम लाइन है, सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है quad का, अगर हम बिना फॉर्मल लैंग्वेज में गए बोले तो वो है कहीं ना कहीं china को इस इलाके में डोमिनेट करने से रोकना, जो कि दब दबे जबान हम सब जानते हैं और हम सब कहते भी हैं और china भी ये बात जानता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट कमिटमेंट है अगर आप देखें quad बनाने के पीछे, वो है to counter the rise of China and जो क्रीपिंग इंसर्कलमेंट हो रही है इंडियन ओशन रीजन में उसको रोकना। तो दोस्तों Unacademy में कुछ स्पेशल ऑफर चल रहे हैं, आपको बताना चाहूंगा 22% ऑफ है plus combo, 10% with educator code KC10। तो जल्दी से जाएं, इसका फायदा उठाएं। प्लस कॉम्बो की जो कीमत है 63887 है, आइकनिक कॉम्बो की कीमत 76717 है, दोनों की दोनों कीमतें 18 महीने के लिए हैं KC10 code के साथ। इसके सिवा Unacademy लाइट भी है दोस्तों, टेस्ट सीरीज है 31494409 रुपीज में, लोन की भी फैसिलिटी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको जो भी पूछना है सवाल, ये रहे काउंसलर का नंबर है, उनको बस आप बताएंगे KC10 कोड, और ये बात याद रख लीजिए KC10 कोड यूज करने पे आपको मिलती है मेरी मेंटरशिप एंड हैंड होल्डिंग। तो निश्चिंत होकर KC10 कोड यूज कीजिए, मेरी तरफ से एडिशनल है, मैं प्रोवाइड करता हूं बस क्योंकि मुझे देना है, क्योंकि आप मेरा कोड यूज कर रहे हैं। इसके सिवा इंडिया के बेस्ट एजुकेटर हमारे साथ जुड़े हुए हैं दोस्तों। Unacademy Civil Services Championship है उसका हिस्सा बने, अर्ली बर्ड लकी ड्रॉ है उसका हिस्सा बने, आइकनिक सब्सक्रिप्शन है उसका फायदा उठाएं, one to one live mentorship, mains question answer practice, study planner, open house, सबका फायदा है दोस्तों। एक साल की जो सब्सक्रिप्शन है दोस्तों प्लस की आप कीमत देख सकते हैं 46791, एक साल की आइकनिक 67041, एक साल के ऑप्शनल की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। सारी कीमतें on using the code KC10। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूंगा बहुत सारे बैचेस हैं, Hindi, English, bilingual, 1 year, 2 year, prelim special batches हम सब रन कर रहे हैं, इनका हिस्सा जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day.